kavita kaushik के पति Ronnit Biswas ने Abhinav Shukla के खिलाफ किए हैं कुछ शॉकिंग खुलासे। आइए हम आपको बताते हैं ये पूरी स्टोरी डिटेल में। kavita kaushik घर से बाहर हो चुकी हैं, लेकिन कविता के घर से बाहर होने से पहले उनके और rubina dilaik के बीच एक बहुत बड़ी बहस हुई थी। उस बहस के दौरान kavita kaushik ने अभिनव और रुबीना को धमकी भी दी थी कि वे अभिनव की पोल खोल देंगी। हालांकि कविता किस बारे में बात कर रही थी ये उन्होंने bigg boss में नहीं बताया और रुबीना और अभिनव से झगड़े के बाद शो से वॉकआउट कर गई। लेकिन अब कविता के घर से बाहर आने के बाद कविता के पति Ronnit Biswas ने इस बात का खुलासा किया है। रोनित ने Abhinav Shukla पर कई सनसनीखेज आरोप लगाए हैं और एक के बाद एक ट्वीट करके Ronnit Biswas ने इस मुद्दे पर खुल के बात की है। Ronnit Biswas ने अपने ट्वीट में लिखा, मुझे लगता है कि अब सच्चाई बताने का समय आ चुका है। टीवी पर नज़र आ रहा ये इंसान एक जेंटलमैन नहीं है। Abhinav Shukla को अल्कोहल लेने की आदत है। उसने नशे की हालत में मेरी बीवी को कई बार फ़ोन किया है। वो मेरी पत्नी को आधी रात में मिलना चाहता था। इसके अलावा भी बहुत कुछ है जो Abhinav Shukla के बारे में बताया जा सकता है। एक बार तो हालात ऐसे हो गए थे कि मुझे और मेरी पत्नी को उनके खिलाफ पुलिस में शिकायत भी दर्ज करवानी पड़ी थी। रोनित यहीं नहीं रुके, उन्होंने आगे लिखा है, ये वही इंसान है जिसने हमसे काम की भीख मांगी है। Abhinav Shukla मेरे घर पर मदद मांगने आया था। वह एक फिल्म बनाना चाहता था। केवल Abhinav Shukla के लिए हमने उस फिल्म में काम करने के लिए कोई फीस नहीं ली। मैंने उसे अपने घर में शूटिंग करने की जगह दी। वो अपने घर में कुछ कारणों के चलते शूटिंग नहीं कर पा रहा था। अब Abhinav Shukla बोल रहा है वो उसी महिला से बदला लेगा। वो अपने आप को मर्द कहता है। क्या ये वाकई में सच है? Ronnit Biswas की इन ट्वीट्स ने सोशल मीडिया पर हंगामा मचा दिया है। कुछ लोगों ने कविता और रोनित का सपोर्ट किया है, तो वहीं कुछ फैंस का कहना है कि रोनित और कविता Abhinav Shukla को बदनाम करने के लिए ये झूठी कहानियां फैला रहे हैं। इन ट्वीट्स का अब Abhinav Shukla के गेम पर क्या असर पड़ता है, ये देखने की बात होगी।